नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel RatnaRaj ACADEMY में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम जनरल साइंस के 25 क्वेश्चन अति महत्वपूर्ण प्रश्न को सॉल्व करेंगे। ये सभी प्रश्न जो है प्रीवियस ईयर में हुए NTPC और RAILWAY GRUOP''D में पूछे गए प्रश्न हैं। ये सभी प्रश्न जो है आने वाले नेक्स्ट प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों, हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, पेट्रोलियम पदार्थ पाया जाता है। तो पेट्रोलियम पदार्थ किसमें पाया जाता है? तो देखिए दोस्तों, पेट्रोलियम पदार्थ को है शैलों या पर्वत से प्राप्त किया जाता है और जो पेट्रोलियम पदार्थ है यह अनवीनीकृत पदार्थ होता है, इसको जो है दोबारा नहीं बनाया जा सकता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। अवसादी शैलों से जो है पेट्रोलियम पदार्थ जो है पाया जाता है। अवसादी शैलों में जो है पेट्रोलियम पदार्थ पाया जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइट्रोजन की अधिकतम मात्रा निम्नलिखित पदार्थ में पाई जाती है। अधिकतम मात्रा नाइट्रोजन की किसमें पाई जाती है? तो ऑप्शन है urea, ammonium sulphate, ammonium nitrate या अमोनियम क्लोराइड। इसका सही आंसर है यूरिया में जो है नाइट्रोजन की अधिकतम मात्रा पाई जाती है। और यूरिया का निर्माण जो है अमोनियम साइनेट से किया जाता है, उसको गर्म किया जाता है। उसका सूत्र है ammonium N H four C N O. इसको जब गर्म किया जाता है तब क्या प्राप्त होता है? यूरिया प्राप्त होता है। N H two, N H two C O N H two. ठीक है, ये जो है यूरिया का सूत्र है, इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आभूषणों को बनाते समय सोने में मिलाया जाने वाली धातु है। तो सोने में जो है क्या मिलाया जाता है जब जो है आभूषण बनाया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, तांबा जो है सोने के, सोने धातु में जो है मिलाया जाता है। ठीक है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी तांबा, जिसको कॉपर भी बोलते हैं और जिसे सीओ से प्रदर्शित किया जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, साबुन बनाने के लिए कास्टिक सोडा को निम्नलिखित के साथ मिलाया जाता है। साबुन बनाने के लिए जो है कास्टिक सोडा जो है निम्नलिखित के साथ मिलाया जाता है, तो किसमें मिलाया जाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अलसी का तेल। इसमें जो है कास्टिक सोडा को मिलाया जाता है। ठीक है, कास्टिक सोडा किसे कहते हैं? सोडियम कार्बोनेट को कहते हैं। ठीक है, N O two C O three.
इसको जो है क्या बोला जाता है? कास्टिक सोडा। तो इसको किसमें मिलाया जाता है? अलसी के तेल में मिलाया जाता है और जो है साबुन बनाया जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन, भोजन में विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग है। तो भोजन में विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सही हो जाएगा, रिकेट्स। रिकेट्स इस बीमारी में क्या होता है, जो हमारे शरीर की हड्डियां हैं वो जो है अल्प विकसित हो जाती है और बॉडी जो है टेढ़े मेढ़े हो जाता है। ठीक है, जबकि बाकी ऑप्शन में देखें तो स्कर्वी रोग जो है विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग है और बेरी बेरी रोग जो है विटामिन बी की कमी से होने वाला रोग है, जबकि रतौंधी ऑप्शन डी में है रतौंधी जो कि विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग है। इन सभी को याद रखिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संक्रामक रोगों को रोकने के लिए दी जाने वाली औषधि का नाम है। कौन सी औषधि जो है संक्रामक रोगों को रोकने के लिए दी जाने वाली औषधि है? ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सल्फानियाजोल जो है संक्रामक रोगों को रोकने के लिए जो है औषध दी जाती है। ठीक है, जबकि इंसुलिन, इंसुलिन जो कि डायबिटीज रोगों को दिया जाता है इंसुलिन, इसकी कमी से जो है डायबिटीज रोग होता है, है ना, इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित के एसिटिलीकरण से हीरोइन बनाई जाती है। किसके एसिटिलीकरण से जो है हीरोइन जो है बनाई जाती है, है ना। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, इसका सही हो जाएगा मॉर्फिन, जिसे अफीम भी कहा जाता है। इसका रासायनिक सूत्र होता है C seventeen, C seventeen H nineteen N O three. ये जो है मॉर्फिन का सूत्र है, मॉर्फिन या फिर अफीम। यह जो है नशीला पदार्थ होता है और ये जो है अचेतक के रूप में भी इसका उपयोग किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, फ्लिंट कांच में होता है। फ्लिंट कांच में होता है, तो फ्लिंट कांच जो है क्या होता है, इसमें जो है क्या मिला रहता है, है ना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी लेड क्रोमेट मिला होता है। लेड क्रोमेट के द्वारा जो है फ्लिंट कांच बनाया जाता है। इसका सूत्र क्या होता है, P B C R O four. ठीक है, ये जो है लेड क्रोमेट है, इसके द्वारा जो है फ्लिंट कांच जो है बना होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंसुलिन में कौन सा धातु उपस्थित होता है? जो इंसुलिन है उसमें जो है कौन सा धातु होता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी जस्ता, जिंक होता है। जिंक जस्ता जिसे जिंक भी कहा जाता है, इंसुलिन में जो है जिंक धातु उपस्थित होता है। इंसुलिन की कमी से जो है क्या रोग होता है? डायबिटीज़ रोग होता है। और इसको दूर करने के लिए इसमें क्या, इसको रोगी को क्या दिया जाता है? इंजेक्शन या फिर टेबलेट के द्वारा जो है इंसुलिन प्रदान किया जाता है। ठीक है, याद रखेंगे इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मनुष्य का सामान्य रक्तचाप कितना होता है? मनुष्य का सामान्य रक्तचाप कितना होता है? इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी एक सौ बीस, एक सौ बीस अस्सी एम एम एच जी। ठीक है, ये जो है क्या है, एक मनुष्य का सामान्य रक्तचाप है। तो 120 जो है क्या होता है, 120 ऊपर वाला जो है सिस्टोलिक प्रेशर होता है, जबकि 80 जो है डायस्टोलिक होता है, डायस्टोलिक प्रेशर। ठीक है, और इसमें जो है एच जी क्या होता है, एच जी जो है क्या है, पारा है। ठीक है, पारा एक ऐसा धातु है जो कि द्रव रूप में पाया जाता है। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां पाई जाती है? मानव शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां पाई जाती है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी छः सौ उनचालीस। ठीक है, मांसपेशियां जो है, मांसपेशियां जो है मानव शरीर में पाई जाती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा बारह। ठीक है, लेफ्ट साइड में बारह पसलियाँ और राइट साइड में भी बारह पसलियाँ, कुल मिलाकर जो है चौबीस जो है पसलियाँ पाई जाती है मनुष्य में, और वो जो है जोड़े में बारह बारह होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मानव में कितने दांत अस्थायी होते हैं? मानव में कितने दांत जो है अस्थायी होते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बीस जो दांत है वो जो है अस्थायी होते हैं। मनुष्य में जो है कितने प्रकार के दांत पाए जाते हैं? तो बीस प्रकार, चार प्रकार के, सॉरी चार प्रकार के जो है दांत जो है पाया जाता है। और वयस्क में जो है दांत की संख्या कितनी होती है? तो बत्तीस होती है। याद रखिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कान में कुल कितनी अस्थियां होती है? कान में कुल कितनी अस्थियां होती है? तो कान में जो पाया जाने वाली अस्थियां हैं उसको जो है ओसिकल्स कहा जाता है। ठीक है, और कान में जो है तीन हड्डियां पाई जाती है मुख्यतः, कौन कौन से? मेलियस, इंकस और एक और है जिसका क्या नाम है, स्टेपिस, जो कि सबसे छोटी हड्डी होती है मनुष्य के शरीर में, है ना। तो कान में जो है तीन और तीन, दो जोड़े में जो है छः की संख्या में जो है हड्डियाँ पाई जाती है? कान में जो है कुल कितनी हड्डियाँ होती है? तो छह हड्डियाँ होती है। लेफ्ट साइड के कान में तीन और राइट साइड के कान में तीन, तो कुल मिला के छः। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राइबोफ्लेविन है। राइबोफ्लेविन क्या है? विटामिन है, पौधा है या प्रतिजैविक है या रंजक है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, राइबोफ्लेविन जो है क्या होता है? विटामिन होता है। यह विटामिन बी टू का रासायनिक नाम है। ठीक है, विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या है? राइबोफ्लेविन। नेक्स्ट है हमारा, यह क्वेश्चन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला एनसीएल स्थित है। ठीक है, रासायनिक प्रयोगशाला कहाँ है? राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला एनसीएल कहाँ स्थित है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पुणे में स्थित है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? 1950 में हुई थी। ठीक है, 1950 में राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला की स्थापना कब हुई, किस वर्ष हुई? 1950 में हुई। याद रखेंगे दोस्तों, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एलपीजी के सिलेंडर, एलपीजी के सिलेंडर के रिसाव होने पर निकलने वाला दुर्गंध किस कारण से होता है? किस कारण से जो है एलपीजी के जो सिलेंडर है उसमें से दुर्गंध आती है? तो इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन सी सही हो जाएगा, इथाइल मरकेप्टेन। इथाइल मरकेप्टेन के कारण ही जो है एलपीजी सिलेंडर से जो है दुर्गंध आती है। और एलपीजी का फुल, फुल फॉर्म क्या होता है? Liquefied, liquefied petroleum gas, petroleum, petroleum gas. ठीक है, एलपीजी का पूरा नाम क्या है? Liquefied petroleum gas. और इसमें किन दो गैसों का मिश्रण होता है? तो प्रोपेन और ब्यूटेन, इन दोनों गैस को जो है मिलाया जाता है एलपीजी, एलपीजी सिलेंडर में। और दुर्गंध के लिए कौन सी गैस मिलाई जाती है? इथाइल मरकेप्टेन। इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है? C two H five S H. ये जो है क्या है? इथाइल मरकेप्टेन का रासायनिक सूत्र है। इसको याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, महिलाओं के सेक्स हार्मोन को क्या कहते हैं? जो महिलाओं में पाए जाने वाले जो सेक्स हार्मोन है तो कौन-कौन से हैं? इसका सही आंसर है एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन। ये दोनों जो है महिलाओं के सेक्स हार्मोन है। तो इसका आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन सी, उपर्युक्त दोनों। ठीक है, इसमें का जो एस्ट्रोजन है, एस्ट्रोजन हार्मोन, ये जो है मेंस्ट्रुअल साइकिल के लिए जो है उत्तरदायी होता है, जबकि प्रोजेस्टेरोन जो है प्रेगनेंसी के लिए उत्तरदायी हार्मोन होता है। ठीक है, इसको प्रेगनेंसी हार्मोन भी कहा जाता है। किसको कहा जाता है प्रेगनेंसी हार्मोन? इसको भी याद रखेंगे, प्रोजेस्टेरोन को प्रेगनेंसी हार्मोन भी कहा जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेल टैंकर में प्रयोग होने वाला शब्द बैरल कितने लीटर के बराबर होता है?
ठीक है, बैरल जो है कितने लीटर के बराबर होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एक सौ उनसठ लीटर जो है एक बैरल के बराबर होता है। ठीक है, इसका सही आंसर है एक सौ उनसठ लीटर। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भोपाल गैस दुर्घटना में कौन सा गैस का रिसाव हुआ था? ठीक है, जो भोपाल गैस दुर्घटना हुआ था तो उसमें कौन सा गैस का रिसाव होने से जो है बहुत जने, बहुत जो जो लोग हैं उन लोगों की मृत्यु हो गया था, है ना। तो यह जो दुर्घटना हुआ था यह कौन से सन में हुआ था? उन्नीस सौ चौरासी में। ठीक है, उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था। और यह जो है कौन से गैस के रिसाव से हुआ था? मिथाइल आइसोसाइनेट। ठीक है, इसका सूत्र क्या होता है? C H three C H three N C O. ठीक है, ये जो है किसका सूत्र है? मिथाइल आइसोसाइनेट। ठीक है, तो भोपाल जो गैस दुर्घटना था वह कौन से सन में हुआ था? उन्नीस सौ चौरासी में। ठीक है, और किस गैस के रिसाव होने के कारण हुआ था? मिथाइल आइसोसाइनेट। और इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है? C H three N C O. ठीक है, इसको याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये क्वेश्चन जो है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दूध का रंग किस प्रोटीन के कारण होता है? जो दूध का रंग होता है वह किस प्रोटीन के कारण जो है वैसा दिखता है? ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, केसिन प्रोटीन के कारण जो है दूध का रंग जो है होता है। ठीक है, जबकि मनुष्य के जो रक्त है उसका रंग जो है किसके कारण होता है? लाल होता है, हीमोग्लोबिन के कारण। ठीक है, हीमोग्लोबिन के कारण, जबकि इसको एच बी से प्रदर्शित किया जाता है। जबकि पेड़ पौधों का जो हरा रंग है या फिर हरा, अधिकतर जो पेड़ पौधे हैं वो जो है हरा रंग के दिखाई देते हैं, वह किसके कारण होता है? क्लोरोफिल के कारण होता है। ठीक है, क्लोरोफिल के कारण ही जो है पौधों की पत्तियां या फिर पौधे जो है हरा दिखाई देते हैं। जबकि मेलानिन यह जो है मनुष्य के जो त्वचा है उसमें जो है यह वर्णक पाया जाता है, इसको पिगमेंट पिगमेंट भी कहा जाता है। ठीक है, मेलानिन पिगमेंट जो कि मनुष्य के त्वचा के रंग के लिए उत्तरदायी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ताजमहल का रंग सफ़ेद से पीला किस कारण हो रहा है? तो सफ़ेद से पीला किस कारण से हो रहा है? तो यह जो है हो रहा है अम्लीय वर्षा के कारण। ठीक है, अम्लीय वर्षा में जो है कौन कौन से मुख्य गैस होते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड और मुख्यतः जो है अम्लीय वर्षा के लिए उत्तरदायी जो गैस है वह कौन कौन सी गैस है? एन ओ टू और S O two. Nitrogen dioxide और सल्फर डाइऑक्साइड, ये दोनों गैस जो है अम्लीय वर्षा के लिए मुख्यतः रिस्पॉन्सिबल होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एचआईवी वायरस के कारण कौन सा रोग होता है? एचआईवी वायरस के कारण कौन सा रोग होता है? तो एचआईवी का फुल फॉर्म क्या होता है? ह्यूमन इम्यूनो वायरस, ठीक है। और यह जो है कौन सा रोग फैलाता है? तो यह जो है एड्स रोग फैलाता है, एड्स रोग फैलाता है। इस वायरस के कारण जो है एड्स रोग होता है, ठीक है। एड्स ए I D S, इसका पूरा नाम क्या है? एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, ठीक है। याद रखिए दोस्तों, acquired immuno deficiency syndrome HIV virus के कारण एड्स रोग होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पराग कणों का, पराग कणों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? पराग कणों के पॉलन ग्रेन, ठीक है, पराग कणों को जो है पॉलन ग्रेन भी कहा जाता है। इसके अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पैलिनोलॉजी कहा जाता है। पराग कणों का जिस शाखा में अध्ययन किया जाता है, विज्ञान की जिस शाखा में अध्ययन किया जाता है उसको क्या कहा जाता है? पैलिनोलॉजी कहा जाता है। जबकि बाकी ऑप्शन में देखें सिस्मोलॉजी, यह जो है भूकंप का अध्ययन किया जाता है इस शाखा में, ठीक है। नेक्स्ट है ये एनाटॉमी, इसके अंतर्गत जीवों के आंतरिक संरचनाओं का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। जबकि नेक्स्ट है हमारा ऑप्टिक्स, इस शाखा के अंतर्गत जो है प्रकाश से संबंधित जितने भी जितने भी शोध, शोध किए जाते हैं या फिर अध्ययन किए जाते हैं वो जो है ऑप्टिक्स कहलाते हैं, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृत्रिम वर्षा कराने के लिए किस तत्व का प्रयोग किया जाता है? कृत्रिम वर्षा कराने के लिए किस तत्व का प्रयोग किया जाता है? मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। हमारा इसका आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा इसका answer? Silver iodide. Silver iodide के द्वारा ही जो है कृत्रिम वर्षा कराया जाता है। इसका सूत्र क्या होता है? ए जी ए जी आई, ठीक है। ये जो है किसका सूत्र है? सिल्वर आयोडाइड का। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वोट करने पर प्रयोग में आने वाली स्याही किस रसायन का बना होता है? वोट में जो प्रयोग करते हैं स्याही, वह किस रसायन से बना होता है? इसका सही आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और यह वीडियो आपको पसंद आया होगा तो यहाँ इसको शेयर कर दीजिए। Thank you.